नमस्कार दोस्तों, ध्यान मार्ग में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। इसी उम्मीद के साथ कि आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। आज हम बात करेंगे shambhavi mudra के बारे में कि shambhavi mudra क्या होती है, कैसे करनी चाहिए और इसके जो आपको फल मिलेगा, इसका जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो क्या रहेगा। हालांकि दोस्तों बहुत सारे ध्यान के वीडियोस में मैं आपको बता चुकी हूँ, आपको कोई एक वर्ड बोला जाता है और आप कंफ्यूज हो जाते हो। जैसे कि मैंने पहले भी बताया, विज्ञान भैरव तंत्र की बात करी कि 112 विधियां हैं और उसमें से स्टार्टिंग की जो फाइव सिक्स जो विधियां हैं ख़ास तौर पे वो सिर्फ सिर्फ ये श्वासों की विधियां हैं और shambhavi mudra भी कहीं ना कहीं उस उन्हीं विधियों में से एक है। मुद्रा का मतलब होता है कि आपकी बैठने की पोजीशन, कि आप किस तरीके से बैठे हो, वो मुद्रा आपकी क्या होनी चाहिए। तो इसीलिए आप कंफ्यूज मत होइए कि ये मुद्रा बताई गई है, शायद ये कुछ अलग हटके है और इससे हमको जल्दी ध्यान लगना स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जल्दी ध्यान लगना एक ही शर्त पे होगा, वो ये होगा कि आप डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं और कम से कम आधे घंटे अपने आप को दे रहे हैं, अपने ध्यान को दे रहे हैं। तो आइए आज जानते हैं कि ये मुद्रा क्या है। जैसे कि हमने एक विधि सीखी थी, जो भी बिगनर्स हैं, जो लोग meditation करना चाहते हैं, हालांकि अनापान सती योग के बारे में भी हमने बात करी, त्राटक के बारे में भी हमने बात करी। अनापान सती योग से कहीं ना कहीं बहुत क्लोज है shambhavi mudra, क्योंकि जो ध्यान है वो तो वही है, बट मुद्रा जो है, मुद्रा भी वही है, बट उसको नाम त्राटक दिया गया, सॉरी अनापान सती योग दिया गया है। यहाँ पे किसी ने shambhavi mudra पर्यायवाची शब्द का प्रयोग कर दिया गया कि आपको कैसे बैठना चाहिए। भी मैं बैठी हुई हूँ स्ट्रेट, बिल्कुल सीधी होकर के, आपकी जो बैकबोन है वो सीधी रहनी चाहिए। ऐसे आप पद्मासन में बैठिए, आप सुखासन में बैठिए, चाहे आप आलती पालती मार के बैठिए, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे, आपको कोई अकड़न महसूस ना हो आपकी बॉडी में, वैसे आप बैठिए। बस एक बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो बैकबोन है वो एकदम सीधी रहनी चाहिए, क्योंकि जो meditation है वो सारा जो रिलेटेड है वो है आपकी सेवन चक्रास से। आपकी बैकबोन सीधी होगी तो कहीं ना कहीं जो ये कनेक्शन है हमारे सहस्त्रार तक जाता है। अभी shambhavi mudra में जो है हमारी जो थर्ड आई होती है, यानी कि जो हमारा सिक्स्थ चक्र होता है वो होता है हमारी थर्ड आई, त्रिनेत्र जिसे आप बोल सकते हो, थर्ड आई बोल सकते हो, तीसरी आंख बोल सकते हो, उससे है। तो भी हमको ऐसे ही बैठना है। अभी मैं ना ही सुखासन में बैठी हुई हूँ, ना ही मैं पद्मासन लगा के बैठी हुई हूँ। पद्मासन लगा के वही बैठ सकते हैं बहुत लंबे समय तक जो योगा का बहुत ज़्यादा अभ्यास करते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा योगा नहीं करती हूँ, इसीलिए मैं ज़्यादा समय तक पद्मासन में नहीं बैठ सकती, ये आपको बता दूँ। मैं या तो सुखासन में बैठ के ध्यान करती हूँ या मैं आलती पालती में मार के बैठती हूँ और वैसे ध्यान करती हूँ। अभी मैं बिल्कुल सीधी होके बैठी हुई हूँ। अब बात कर लेते हैं मुद्रा। मुद्रा कैसी होनी चाहिए। पहले तो बैठने की पोजीशन जो हमने डिस्कस कर ली है। अब हाथों की कैसी मुद्रा रहनी चाहिए।
ये जो तर्जनी उंगली है और ये अंगूठा है, ठीक है, इस इन दोनों को हमने मिला लेना है। सेम दोनों हाथों का ऐसे ही पोजीशन रहेगी। अब बाकी की जो तीन उंगलियां हैं, अनामिका है और ये बाकी की मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठिका, ये जो तीन उंगलियां हैं इनको हमने ऐसे चिपका लेना है और इन तर्जनी और बाकी की तीन फिंगर्स के बीच में गैप नहीं होना चाहिए। सिर्फ गैप कहाँ पे होगा? इन दोनों के बीच में, तर्जनी और अंगूठे के बीच में। सेम पोजीशन इस हाथ की भी रहेगी। अब ये तो आपको समझाने के लिए मैंने हाथ किए हैं। अभी हमको अपने थाइस के ऊपर इन हाथों को रख लेना है, ऐसे नहीं रखना, ऐसे रखना है, यानी कि ऊपर की तरफ खुले होने चाहिए हमारी हथेलियां, तीनों फिंगर रहेंगी चिपकी हुई ऐसे। अब एक राइट साइड की जो थाई है उसके ऊपर हमने अपने दाहिने हाथ को रख लेना है, बाएं तरफ की जो जांग जंघा है, जांग है, थाई है, जो कुछ भी कह लीजिए, उसके ऊपर हमने अपने लेफ्ट हैंड को रख लेना है। सीधे बैठना है। अब बैठने के सामने देखने के तीन तरीके होते हैं। कुछ लोग यूं बैठते हैं, गलत पोजीशन, कुछ स्ट्रेट बैठते हैं, सामने देख रहे हैं। बैठने के लिए वो पोजीशन सही है, बट ध्यान करने के लिए वो पोजीशन बहुत सही नहीं है। तो हमने अपनी जो नेक है इसको थोड़ा सा स्ट्रेट से हटा करके थोड़ा सा अपलिफ्ट करना है, ऐसे थोड़ा सा ऊपर को हमने अपनी नेक को कर लेना है। उसके बाद हमने क्या करना है, अगर आपको अब स्टार्टिंग आप बिगनर्स हो, meditation करना आपने स्टार्ट किया है, तो ये हमारी थर्ड आई होती है। ध्यान यहीं पर हमारा बहुत जल्दी लगना स्टार्ट होता है। बाकी के चक्रास में वैसे तो मूलाधार से स्टार्ट करना चाहिए, बट मूलाधार कहाँ है, कैसे करें, इसमें ही सालों गुजर जाते हैं। तो पहले आप ध्यान में उतरिए, उसके बाद धीरे धीरे चक्रों चक्रों का पता चल जाएगा आपको। तो यहीं से ज़्यादातर लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी थर्ड आई होती है दोनों भौहों के मध्य में। अब यहाँ हमने फोकस करना है तो कैसे करना है, और ब्रीथ इन आउट करना है, उस पर भी फोकस करना है। तो हमारी जो नोज़ का टिप है, नाक का जो अग्रिम हिस्सा है, हमने आधी आंखों को यूं खुला रख करके कोशिश करनी है यहाँ पर देखने की। थोड़ी देर के लिए हमको अधखुली अपनी आंखें रखनी है और ऐसे ही करके धीरे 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 हमने अपनी आंखें फिर बंद कर लेनी है। अब क्या करना है, जब हम इनहेल करते हैं और एक्सहेल करते हैं, सांसों को लेते हैं और सांसों को छोड़ते हैं, तो अब मैंने सांस ली, छोड़ी, जैसे नॉर्मली योगा भी करते हैं। तो जब हम सांस लेते हैं, इनहेल करते हैं, तो थोड़ी देर के लिए हमको सांस को होल्ड करना है और उसके बाद छोड़ देना है। और उसके साथ ही हमारी जो फोकस है वो यहाँ पे भी रहेगा। अगर हम स्टार्ट करेंगे यूं, जैसे अभी मैंने आपको बताया तरीका, तो एक है ध्यान का ही तरीका। अब यहाँ पे ही क्यों, क्योंकि अगर मैं बात करूँ एक मैग्नेट की, उसका काम क्या होता है, वो अन्य जो वस्तुएं धातुएं होती हैं उनको, खास तौर पे लोहा, उसको अपनी तरफ क्या करता है, आकर्षित करता है। उसी तरीके से काम होता है थर्ड आई का। यहाँ पे एक पिनियल ग्लैंड होता है। आप अगर वैज्ञान वैज्ञानिक तौर पे भी पढ़ें, विज्ञान की भाषा का प्रयोग भी मैं करूं, तो वो जो पिनियल ग्लैंड होता है, अगर हम यहाँ पे ध्यान केंद्रित करते हैं तो बहुत जल्दी हमारा जो फोकस है यहाँ पे आ जाता है। इसीलिए हमको यहाँ पे ध्यान केंद्रित करना है। अभी हम इतना ही समझते हैं, बहुत डेप्थ में अभी नहीं जाएंगे। तो आपने क्या करना है, स्ट्रेट बैठना है, थोड़ा सा गर्दन को ऊपर उठा लेना है और क्या करना है, इनहेल और एक्सहेल ही करना है बस। ठीक है, कम से कम आधा घंटा आप कीजिए। ये नहीं कि आपने पाँच मिनट बैठे, कहीं खुजली हो रही है, कहीं कुछ हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, आप बार बार उठ रहे हो, थॉट्स आ रहे हैं, आने दीजिए, कोई बात नहीं। साक्षी भाव, इस बात पे भी वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी अगर आपको पता नहीं है कि साक्षी भाव क्या होता है। शॉर्ट में बताऊँ तो हम मूवी देखने जाते हैं, हम एक दर्शक हैं, सामने मूवी चल रही है, हम मूवी देखते हैं और आ जाते हैं। उसी तरीके से आपके माइंड में थॉट्स चल रहे हैं, चलने दीजिए, कोई बात नहीं। उनको आप रोकने की कोशिश करोगे तो उसमें ही लग जाओगे और ध्यान कहीं चला जाएगा, इसीलिए उसकी कोशिश में आप मत लगिए, बस साक्षी बनिए, उसको देखिए। बात करते हैं क्यों, क्योंकि हम मानव शरीर के अंदर बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ होती हैं और ध्यान में मुख्य रूप से तीन नाड़ियों का ही काम होता है, यानी कि चर्चा होती है, जाना जाता है, वो होती है इड़ा, पिंगला और सुषुम्ना। तो उसके बारे में भी इनहेल एक्सहेल यही सारा सब चीज़ कनेक्टेड है, हमारी बॉडी से बाहर कुछ है ही नहीं। लोग बोलते हैं ये वो कुछ नहीं, आपकी फर्स्ट आपकी बॉडी है, आपका चेतन मन है, जो आपका प्रेजेंट माइंड है, जो आप कुछ थॉट्स आ रहे हैं, जो सोच रहे हो, जो बात कर रहे हो, वो ही काम करेगा। उसके ऊपर काम करना है, उसके बाद ही तो अवचेतन में जाओगे। एक कॉन्शियस माइंड है, अनकॉन्शियस माइंड है, ये जन्म है, पुराना जन्म है, उससे भी पुराना जन्म है। Everything is possible in meditation, सब चीज़ संभव है। बट ये नहीं कि मुझे ध्यान करना है और मैं सीधे मैं सोच रही हूँ मुझे तो पहले जन्म में चले जाना है अपने, या फिर मुझे तो ये है कि मैं कुछ भी कर सकूँ, ऐसा नहीं है। कुछ भी करने को ध्यान करना नहीं बोलते। ध्यान अपनी आत्मा के लिए होता है, अपने आप के लिए होता है, अपने कर्म को सुधारने के लिए होता है, अपनी मुक्ति के लिए होता है, अपनी शांति के लिए, सुकून के लिए होता है, अपने आप को अपग्रेड करने के लिए होता है। तो shambhavi mudra की आप प्रैक्टिस कीजिए, अभ्यास कीजिए। कुछ प्रॉब्लम आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और कोई और जो मुद्रा है, मुद्रा है यानी कि आपके बैठने की पोजीशन, और आम तौर पे ध्यान करने पे आप जो या तो आलती पालथी मार के ही बैठोगे, या सुखासन में ही बैठोगे, या आप पद्मासन में ही बैठोगे। हाथों की मुद्राएं अलग-अलग होती हैं और आपकी हर मुद्रा, जो भी आप मुद्रा कर रहे हो उसमें आपकी बैकबोन, आपकी जो रीढ़ की हड्डी होती है वो सीधी रहनी चाहिए। आप झुक के यूं बैठोगे तो आपका ध्यान नहीं लगेगा, नींद आएगी और भी थॉट्स ज़्यादा आएंगे। आप स्ट्रेट होके बैठोगे तो आपका कॉन्शियस माइंड, अनकॉन्शियस माइंड, आप अलर्ट पोजीशन में रहोगे, अलर्ट रहोगे कि हाँ मैं कुछ कर रही हूँ, मैं सो नहीं रही।
ठीक है, कई लोग बेड पे बैठ के, मैं बिस्तर पे बैठ के जी meditation कर सकती हूँ, कर सकता हूँ। देखिए बेड पे तो आप सो ही सकते हो, बस आप स्टडी करते हो, आप बिस्तर पे बैठ के पढ़ने की कोशिश करो, आपको नींद ही आएगी। वहाँ की जो वाइब्रेशंस हैं वो वैसे ही हैं, आपको सोने की तरफ ही ले जाएंगी। अब स्टडी टेबल पे जहाँ पे एक पर्टिकुलर आपकी जगह है, आप चेयर पे बैठ के स्ट्रेट होकर के पढ़ रहे हो तो आपका ध्यान लगेगा। ठीक वैसे ही आप ध्यान करते हो तो एक जगह बना लीजिए और आप सीधे होकर के बैठे तो आप आपका ध्यान लगेगा। मन के हारे हारे, मन के जीते जीत। अगर आप जो मन कहेगा, मन तो कहेगा ही नहीं आपको ध्यान करना है, फिर मत करिए आप ध्यान। अगर मन की माननी है तो थोड़ा तो कष्ट होगा बॉडी को। ये नहीं कि हमने तार वार तो नहीं बांध ली, कहीं छिदवाया नहीं है, यूं यूं तार बांध के नहीं बैठे हुए हैं, हमको बस बैठने की पोजीशन को अपनी सही करनी है। वैसे भी आपकी जो बॉडी का पोस्चर है, जब भी आप बैठते हो, आप पढ़ते हो, आप खा रहे हो, आप नॉर्मली भी बैठे हुए हो, तो आप सीधे होके ही बैठना चाहिए आपको। क्योंकि जितनी भी प्रॉब्लम्स हेल्थ से रिलेटेड आजकल आ रही हैं, सर्वाइकल पेन है या फिर क्या क्या चीज़ें हैं, रीढ़ की हड्डी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, बहुत तरीके की डिजीजेस डायग्नोज हो रही हैं, वो इसीलिए हो रही हैं कि हमारा जो बॉडी पोस्चर है वो ख़राब हो चुका है। हम यूँ बैठते हैं, हम यूँ बैठते हैं और हम जाने कैसे कैसे बैठते हैं। तो ध्यान तो डिसिप्लिन से ही होता है। अगर आप अनुशासन में नहीं हैं तो ध्यान करना आपके बस की बात नहीं होगी, टू बी वेरी क्लियर। तो आज के लिए बस इतना ही। जल्दी मिलेंगे किसी और वीडियो में और किसी और meditation की टेक्निक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, वीडियो सॉरी दोबारा से बोलती हूँ, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।